हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो वाज यूटीब चैनल विद्या महासागर जैसा कि मैंने आप सभी को कहा था कि ट्रिक्नोमेट्री के एक बाए सारा कूर्स खतम होने बाद यानि कि ट्रिक्नोमेट्री यानि कि त्रिकोण मीती का परिश्य वाला जो चैप्टर है का जो पार् और सायर केताइन हे कि टैना होता है प्रपैंडिगुऑल्राइब है आपोजरी श्रॉटेा अपन हाइपोटीस है इन इस होता है वह कॉस का उलता होता हूब जबकि 550 होता है लंब ओ चान हो गया braucht घो यही होगया कॉस का उल्टा दो कॉस का उलता हुता हैं वह कॉस embr हो जाए और कोट क्या होता है तैन का उल्टा टैन था हमारा लंब्वाट अपन आधार और उर कॉट हमारा आधार हो लंब्वाट यह सभी को यह यह तो हमें याद करना ही पड़ेगा ठीक होगे दोस्तों अभी मैं फिर मैंने आपको पता है था कि technomatic ratio जाने कि 3 कोण मीति के जो यह उन पाते हैं के बीच के किसा संबंद होते हैं, मैंने नशीक अभी बता है cos sec का ultra sin होता है और sin का ultra cos sec होता है ठीक है, तो पता चल गए sec का ultra cos cos का ultra sec होता है और tan का ultra sin लिग्ताओं apparent उय्यां अंपारी लिए और ज टो इसके लिगाव स्थ पड़ा था हिऊंगी मीदी अनुपात का जो-मानकमान होता है हमने इसके भारे में पड़ा था तो मैं यही बताना चाहरा हूँ कि अगर आपको यह याद नहीं हो रहे हैं तो मैं आपको एक अभी सौट ट्रिक बताऊँगा जिससे कि आपको फटाफट से याद हो जाएंगे ठीक है दो चलिए शुरू करते हैं फिर मैंने आपको ये बताया था कि त्रिकाण मीती अनुपाथ के बीच में क्या संबंध होते हैं देखो लिससे पूरा कोंड के बीच में क्या होते हैं साइन ने इस स्काड़ Fire संगु म는 फूर इदू most important, ठीक है, sin square theta plus cos square theta equal to 1, 1 plus 10 square theta equal to 6 square theta, 1 plus cos square theta equal to cos square theta, यह हमने याद करने हैं, ठीक हो गया, अब हम सबसे, अब हम निखाना सिखेंगे, यह technometric values कैसे निखा थी, ठीक है, तो अगर मैंने, मैं हापर लिखूं, साइन की values, साइन, साइन लिखा मैंने, यह angle हो गए, यह गया 0, यह गया 30, यह गया 45, यह गया 60 degree, यह गया 90 degree, यानि कि देखो, 0, 30, पताई 60, 90, ठीक है, यह देखो, 0, 30, पताई 60, 90, अब मैं, अब मेरे को, कुछ पता नहीं है, आप भी मालोगे, आपको कुछ पता नहीं है, कि हमको साइन, क्या साइन की 0 पर value कितने होती है, ठीक है, मैं एक 100 trick बताऊंगा, सीधे से आप ले लो, 0, 1, 2, 3, 4, ठीक है, 4 तक ले लिया, फिर यह सारे नमबरें, इनको 4, 4 से डिवैड करो, ठीक है, 0 से 3 by 4, 3 by 4, 4 by 4, अब सब जब हम इन सब को सिंप्लिफाय करेंगे, महलब कि 0 पर फूर कितना होता है, 0 पर फूर हमेशा 0 होगा, ठीक है, लेकिन 4 पर फूर होता, तो वो not defend होता, यानि की infinity होता, लेकिन आप जीरो की पर फूर में कुछ है, तो यानि की 0 हो जाएगा, 1 पर ठीक है, दोस्तों, अब 4 पूर कितना हो जाएगा, 4 से 4 कर जाएगा, ये बचा 1, अब क्या करेंगे, फर्ष्ट में हमने पहले, पहली में नमबर लिए, 0, 1, 2, 3, 4 तक नमबर लिए, फर्ष्ट स्टेप में, दूसरे स्टेप में हमने सभी को 4 से डिवाइड कर दिया, फिर जो, अब हमारी यहां से साइन के वेल्यों निकल आएगी, रूट 0 कितना होगा, 0 ही होगा, ठीक है, अंडर रूट 1 अपॉन पूर, 1 का, ये 1 इंटू 1 होगा, तो 1 आ गया, और नीचे 4 को, 4 किसका स्पैर रूट होता है, 2 का, तो नीचे आँगा, 2, 1 अपॉन टू, और अं देखो, साइन की 30 पे 0 है, साइन की 0 पे 0 है, साइन 0 पे 0 है, साइन 30 पे 1 अपॉन टू है, साइन 45 पे 1 अपॉन रूट 2 है, साइन 60 पे रूट 3 अपॉन टू है, साइन 90 पे 1 है, अब देखो, कि सही कैसी है, ये देखो, साइन की वेल्यू मैंने आपको यहां बताया थी, और से पहले हमने लिया 0 से लेके 4 तक गिनती गिन ले ली only 0 1 2 3 4 औहले कि सुन्ण 1 2 3 4 हमको गिनती लिखने पहसे ours obviously पहले पिर हम्ने उसको 4 से. छीए थीक है फिर हमने उस जह चetr से. पहले की तो हमारेस का जमारी her still और अगर तब आपको sin की value पता है तो मैं आपर cost की भी निकाल देता हूँ cos sin की value यह इधर को है यह 30 पे होता है यह 60 पे होता है यह 0 पे होता है यह 30 पे होता है 45 degree पे होता है और यह 60 degree पे होता है और यह 90 degree पे होता है यह हम सभी को पता है ठीक है दोस्तो वहां तो चलिए इसका आगे करते हैं तो देखो cost मैंने बताया था अगर जिसको याद है जिसको निभी याद है कोई दिक्कत हैं अब सुनने अच्छे से जहां से सुनने ना फटापट इसको खतम करते हैं ठीक है फिर माला chapter भी खतम हो जाएगा अब देखो 0 से यह ती 3 value या फिर लास्ट में 0 आ गया यह cost की value यह हो गया अब 10 की लिफ्मतों में 10 की होती है 0 upon 1 मलब की sin upon cos होता है नहीं होता है देखो यह देखो 10 theta sin upon cos तो देखो 0 upon 1 कितना होगा सीधी सी बात है 0 upon 1 0 1 upon 2 root 3 upon 2 2 से 2 कर जाएगा तो यह 1 upon root 3 हो ठीक है फिर इतना याद है तो 1 upon root 3 हो तो बचा कितना 1 फिर देखो root 2 upon 2 1 upon 2 है 2 से 2 कर गया बचिया कितना है root 3 1 upon 0 क्या होता है मैं आपको बताया था कि 0 upon 1 होगा तो 0 लिखते है लेकिन 1 के upon में अगर 0 किसकी upon मा आए तो उसका मतलब होता है जो value है not dependent यानिकि infinity या पर आप infinity लिखो या फिर not dependent लिखो इसमें कोई दिख करती है ठीक है दोस्तों तो यह आया आपका ठीक है यह value आया आपकी समझ गया आप अगर जब आपी sign cost 10 आ गए तो बात खतम देखो हमको sign या था हमको sign या था नहीं था तो हमने cost निकाला अब हमे sign cost 10 आता है तो हम cost अब सब हम हवा में पिल्कुल इतने तेज लिख सकते हैं क्या बताएं देखो cost sec और cot यह 3 बचे ठीक है cost sec को क्या लिख दिंगे 0 का 0 इसका sign का reciprocal cost होता है यानि कि 1 upon 2 का reciprocal कितना होता है का 2 do 1 upon root 2 का reciprocal यानि की, root 2 root 3 upon 2 का reciprocal यानि की 2 upon root 3 ठीक है और 1 का reciprocal के टना होता है 1 upon key होता है 1 upon ठीक है समच 드ивал के सब तो हम और जो zero का reciprocal हेता जीरो का reciprocal is zero नहीं होता है दिखो मैंने अब भी बताया है जब 0 कि जीरो किसी के अपॉन मा आता है तो वो होता है not defined यानि कि अपॉन अपॉन जीरो होता है यह फिर इंफिनिटी लिख दो यह फिर not defined लिख दो चैसे यहाँ पा लिखा था कोई दिख करती ठीक है इसमें not defined ठीक है दोस्तों अब देखो अब अगर हमें cos पता है तो हम check भी लिख देंगे cos का reciprocal check होता है तो 1 का reciprocal 1 root 3 upon 2 का 2 upon root 3 1 upon root 2 का root 2 1 upon 2 का 2 0 का वो ही infinity यानि कि not defined ठीक है सब समझ गे बिल्कुल समझ रहे हैं सब साबाज ठीक है अब याएस एसे होगा कैसे कैसे होगा से आँने किया ठीक है तो पर आप करो ज़ी यार cord कैसे कैसे होगा तो मैं बता दूंगा से कैसे होगा ऑगो cord 0 upon 0 NOT defined दो दयागा कैसे कैसे होगा आसे एसे होगा ल्याने कि 0 का receive use google के लिटन 10 का उठका उठका उल्टा कर दो तो वैसे हमारा आ जाएगा तो यह root 3 हो गया यह 1 यह root 3 का रेशिवड कर तो 1 upon root 3 अब 1 upon infinity अब infinity का उल्टा कर गया जीरो तो इसकी वैलो जीरो थी है ठीक है वीडियो को खतम करते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को तुम्हें दोस्त का शेयर कीजिए तो वसकी तुरी मास्क है जरूरी अपना और अपने करवाल का जहान रखिए आसपास आप सुपाई बिनाए रखें मिलते आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फॉर वाचिंग टेक केर धन्यवाद